आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Char Dham yatra की हम बात करेंगे, बद्रीनाथ, केदारनाथ, बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे कि प्रॉब्लम्स क्या होती है वैसे, ठीक है, Char Dham yatra में, और क्यों अगर हम बात करते हैं तो मतलब एक तरीके से रेगुलेशन की जरूरत है, हम बात करेंगे। चलिए, लेकिन उससे पहले अपने डार्क साइकोलॉजी के कोर्स की बात करेंगे दोस्तों। इस कोर्स को आप जरूर अवेल करें क्योंकि हम मैनिपुलेट होते हैं और ये घर से ही शुरू होता है। तो मात्र छह सौ रुपए का ये कोर्स है और 20 जुलाई से क्लासेस जो हैं वो शुरू होंगी। तो देर ना करें क्योंकि डार्क 40 कूपन कोड यूज करने में ये इतना महंगा मॉड्यूल हम मात्र छह सौ रुपए में लेके आए हैं। तो डॉक्टर मयूरिका दास जो कि खुद एक साइकोलॉजिस्ट है वो आपको बताएंगे कि कैसे आप इसको अपनी सक्सेस के लिए यूज कर सकते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत है Char Dham, आपको पता ही है। देखिए चार Char Dham, दो Char Dham है। सबसे पहले कौन सा? बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, समझ रहे हो? तो ये Char Dham है हिमालय में। यमुनोत्री से यमुना निकलती है, मां यमुना निकलती है, जो कि एकदम पैरेलली चलती है गंगा के साथ, और आपको प्रयागराज में संगम होता है, वो गंगा से मिलेगी। भागीरथी अलकनंदा गंगोत्री ग्लेशियर से, कर्णप्रयाग, ठीक है, गंगा कहलाएंगी। Then उसके बाद आपका केदारनाथ जो कि एक ज्योतिर्लिंग है, 12 ज्योतिर्लिंग में से एक। मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपके कितने ज्योतिर्लिंग हो गए। मेरे 3 बचे हैं, उनमें से केदारनाथ एक, केदारनाथ एक है, अभी तक मैं नहीं गया। और फिर है बद्रीनाथ, भगवान विष्णु। ये हिमालय के Char Dham हैं। ऐसे Char Dham है बद्रीनाथ, फिर एकदम ये नॉर्थ में बद्रीनाथ, मैं आपको ऐसे दिखाता हूं, नॉर्थ में है बद्रीनाथ, समझ रहे हो, मजा आ जाएगी, बहुत ही खूबसूरत। इधर पुरी ईस्ट में, वेस्ट में द्वारका और नीचे रामेश्वरम। ओके, तो ये है Char Dham. अब ऐसा ये सब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, ठीक है, और हिमालय के भी एकदम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। ऐसा बोला जाता है कि जब आप Char Dham की यात्रा करेंगे तो आपके पाप धुल जाएंगे। लेकिन दोस्तों यहां पे कुछ हमको चीजें समझनी पड़ेंगी। 149, 150 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं इसी साल। अभी 65 दिन ही हुए हैं ज्यादा अभी, क्योंकि देखिए मई से शुरू होता है, कपाट मई से खुलते हैं और ये नवंबर तक वेदर पे ऊपर डिपेंड करता है, जब बर्फ पड़ने लगती है तो बंद कर दिया जाता है, तो नवंबर तक चालू रहता है। तो आप मान के चलिए कि लगभग, अ, 4-5 महीने आपके पास हैं, आप जा सकते हो बद्रीनाथ केदारनाथ। तो अभी अगर बात करते हैं तो 10 लाख, साढ़े दस लाख के करीब टूरिस्ट आ चुके हैं यहाँ पे केदारनाथ में। बद्रीनाथ में साढ़े नौ लाख, गंगोत्री में साढ़े छह लाख और साढ़े पांच लाख और यमुनोत्री में साढ़े चार लाख के करीब। हेमकुंड साहिब में भी डेढ़ लाख के करीब। जो अभी डाकू हसीना को पकड़ा गया था ना, वो हेमकुंड साहिब पे था। और ऐसा बोला जा रहा है कि 50 लाख तक टोटल टूरिस्ट जो है एंड ऑफ द ईयर तक आ जाएंगे। सात हजार करोड़ रुपए जो है वो सरकार कमाती है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सरकार के लिए। जो डेढ़ सौ लोगों की मौत हुई है, क्यों हुई है? Heart attack. क्या क्या प्रॉब्लम्स रहती है? पहली बात, इतनी ऊपर आप जाएंगे, मोशन सिकनेस की जो मुझे भी प्रॉब्लम रहती है, ठीक है, तो मोशन सिकनेस, पहाड़ी रास्ते घूमेंगे, उल्टी होगी, डिजनेस, बीमार पड़ सकते हैं। इसके लिए आप कुछ ज्यादा कर नहीं सकते। हेलीकॉप्टर बुक कर लो, यही है, या फिर आप बाइक से निकल जाओ, यही है। लेकिन रोड भी, Char Dham प्रोजेक्ट ऑलरेडी चल रहा है, रोड को चौड़ा किया जा रहा है। मेडिकल की भी, मेडिकल इमरजेंसी की भी वहां पे उतनी सुविधाएं नहीं है जितनी होनी चाहिए। टरेन बहुत ही मुश्किल टरेन है, क्योंकि आपको ट्रैक करके जाना पड़ता है, आपको चल के जाना पड़ता है। ऑक्सीजन की कमी एक भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। पहले ही से सरकार बोल देती कि भाई अगर किसी को ऑलरेडी दिल में प्रॉब्लम है या कोई भी ऐसा कार्डियोवैस्कुलर डिजीज है तो वो ना आए, मुश्किल होगा उनके लिए। तो बाकायदा चेकअप किया जाता है, आपको एक सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ता है कि कल को कोई ऐसा ना हो कि कोई दिक्कत, लैंडस्लाइड की प्रॉब्लम होती है, कई बार जमीन धंस जाती है, नेचुरल डिजास्टर्स आ जाते हैं। फ्लैश फ्लड आए थे पिछले साल जून में, हालत खराब हो गई थी, कितने लोग मर गए थे, याद है आपको? बुरी हालत। तो कई बार नेचुरल डिजास्टर भी हमको यहां पे देखने को मिलता है। भीड़ बहुत है, बहुत ज्यादा। देखिए कोविड के बाद एकदम भीड़ उमड़ पड़ी है और बहुत सारे वीडियोस भी सामने आए, ठीक है, और इसमें यह बोला गया कि बड़ा मुश्किल है भाई, ठीक है, बहुत सारे वीडियोस सामने आए थे। अभी आपने देखा तो काफी लोग ये कह रहे हैं कि हद से ज्यादा भीड़ है। अब जब इतनी ज्यादा सप्लाई होती है और डिमांड, देखिए नहीं, डिमांड ज्यादा सप्लाई कम है, तो वहां के प्राइसेस भी काफी ज्यादा है। होटल्स देखिए, हालांकि ये इकोनॉमी है पूरी, टूरिज्म इकोनॉमी है। अब उत्तराखंड सरकार को बहुत फायदा होता है क्योंकि पूरा टूरिज्म पे चल रहा है। तो सात हजार करोड़ की, क्योंकि वहां बहुत लोगों को रोजगार मिलता है भाई, जो वहां पे रेस्टोरेंट वाले हैं, खच्चर वाले हैं, बहुत सारे, और आपके, अ, अ, जो वहां पे दुकान लगाते हैं छोटी छोटी, मतलब कोई भी ठेला लगा के अगर, तो सबका वहां पे काम चलता है, भगवान सबको देता है, तो आशीर्वाद है वहां पे। लेकिन भीड़ बहुत ज्यादा है, हद से ज्यादा भीड़ है दोस्तों, बहुत ही ज्यादा। और रिलीजियस सिग्निफिकेंस तो है ही कि भाई अगर तुम तीर्थ यात्रा में नहीं गए तो फिर मतलब तुमने, अ, क्या ही किया एक तरीके से, ठीक है ना। तो इसीलिए मुश्किल होता है, कई बार ऐसा होता है कि प्रॉब्लम होती है और ये इन सारी रीजंस की वजह से, अ, मौतें भी हो जाती हैं कई बार। क्या किया जाए?
ये मामला गंभीर है। एक तो भीड़ बहुत होने लगी है आजकल, पहाड़ों पे जाना है, भले तीर्थ यात्रा करनी है नहीं करनी है, बट घूमने जरूर जाएंगे। तो एक एक्सक्यूज भी हो गया है, क्या चलो घूमने चलते हैं, कोई बात नहीं यार, घूम ही आएंगे पहाड़, गर्मी बहुत है, क्लाइमेट, पहले तो हमने क्लाइमेट को बर्बाद किया, अब अपने हिमालय को बर्बाद करेंगे जाके, अब वहां पे हम बर्बादी लेके आएंगे। देखिए कोई कूड़ा फेंक देगा वहां पे सब। मतलब आप समझिए कि हम अपने पहाड़ों के साथ कर क्या रहे हैं, हम अपने पहाड़ों को एक्सप्लॉइट भयानक तरीके से कर रहे हैं। जोशीमठ का हाल आप देख ही रहे हो। Char Dham प्रोजेक्ट में बहुत सारे इकोलॉजिस्ट ने बोला कि बड़ी प्रॉब्लम है। खैर सरकार की मजबूरी भी है क्योंकि रोड चौड़ी करना बहुत जरूरी है, एक्सीडेंट भी कई बार हो जाते हैं। लेकिन बात इतनी है कि हमने अपने पहाड़ों की बैंड बजा दी है, गंदगी कर करके इकोलॉजिकल। अब अभी मैं नैनीताल गया था तो वहां पे यह था कि नैनीताल में भी बोल रहे थे कि वहां पे सर मतलब इतनी गर्मी पहाड़ों पे कभी नहीं पड़ती थी जितनी इस समय पड़ रही है। तो अब एक्चुअल में बहुत सारे लोग तो ऐसे ही जाते हैं, कंटेंट मिल जाएगा, रील्स बना देंगे यूट्यूब के लिए, ये होता है। तो भीड़ भी काफी है, ठीक है, कोई इशू नहीं है, मतलब देखो अपनी श्रद्धा है, लेकिन भीड़ बहुत ज्यादा होने लगी है। इसकी वजह से कई बार जब भीड़ होती है ना तो उसमें कॉन्फ्लिक्ट होता है। जैसे अभी एक आदमी का वीडियो वायरल हुआ था कि भाई होटल नहीं मिल रहा है, इतने महंगे बीस बीस हजार के, के कमरा और बहुत ही नॉर्मल होटल, बर्फ बहुत पड़ गई थी तो रास्ता बंद हो गया था इस वजह से। तो क्या करना है, सरकार को रेगुलेट करना है भाई, सरकार एक कोटा सिस्टम निकाले। और ये लगभग भारत के आपको काफी मंदिरों में मिलेगा। जैसे मैं सोमनाथ गया था, मैं सोमनाथ गया था, मैं, मतलब थोड़ा सा मेरा रिलीजियस कनेक्ट है सोमनाथ के साथ। तो सोमनाथ जब भी मैं जाता हूं, आप ये समझिए कि आ, ये भारत का सबसे वेल मैनेज्ड मंदिर है। मैनेजमेंट बहुत ही शानदार है सोमनाथ का, बहुत ही शानदार है। जितनी भी भीड़ हो फटाफट निकल जाएगी। ओके, शिरडी बहुत बढ़िया मैनेजमेंट है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी मंदिर हैं जहां पे मैनेजमेंट बहुत अच्छा नहीं है। जैसे वैष्णो देवी में गया था, वहां पे ठीक मैनेजमेंट लगा मुझे। सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती है, लेकिन बहुत अच्छा मैनेजमेंट, भीड़ बहुत थी अगेन। और वहां पे जो अब देखिए ऊपर आपको जाना है तो वहां पे जो लॉजेस हैं वो कम थे, ठहरने के लिए सुविधाएं कम थी, क्योंकि रिलीजियस टूरिज्म भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत को बहुत इकोनॉमी को काफी बूस्ट देता है। आपको बता दूं, बुद्धिस्ट, देखिए मोदी जी ना ये लॉन्च, अभी बुद्धिस्ट सर्किट उन्होंने लॉन्च किया, उसकी शुरुआत की। ये है, मैं ओंकारेश्वर गया था अभी ज्योतिर्लिंग, तो वहां पे भी, वहां तो बहुत ही खराब मैनेजमेंट लगा यार, बहुत ही ज्यादा।
तो उज्जैन में बहुत अच्छा मैनेजमेंट, महाकाल में अच्छा मैनेजमेंट है। बहुत लोग अब वीआईपी टिकट और ये वाला भी हो गया तो काफी इस पे भी लोग, लेकिन दोस्तों अब देखिए मुझे हिसाब, मेरे हिसाब से वीआईपी टिकट पे इतना बवाल नहीं होना चाहिए भाई। देखो अगर वो ना करे ना तो बैंड बज जाए, क्योंकि दोस्तों वैसे ही बहुत ज्यादा भीड़ है, बहुत ज्यादा भीड़ है, है ना। कामाख्या गया था, वहां पे मैनेजमेंट अगर आप नॉर्मल लाइन में लगे तो ठीक, तब तो बहुत मुश्किल है, और अगर आप ऐसे लाइन में लगे तो यानी कि देखिए सरकार को इस पे साम-, देखना पड़ेगा ये इसमें हम कर क्या सकते हैं। इसमें आप कोटा, जहां बहुत भीड़ होती है वहां पे आप कोटा निकाल दो। जैसे अब केदारनाथ बद्रीनाथ में आप कोटा सिस्टम करो कि एक टाइम पे इतने ही यात्री आ पाएंगे, that's it, इससे ज्यादा नहीं। इससे होगा क्या, इससे हमारा पर्यावरण भी बचा रहेगा और लोगों को खतरा भी कम है, और आप बुकिंग करवा लो, कोई दिक्कत नहीं है। और सबसे अच्छी बात है कि भले ही थोड़ा बहुत सरकार को नुकसान होगा, लेकिन इससे हमारे पहाड़ तो बचे रहेंगे और फिर इकोनॉमी भी ठीक चलेगी और लोगों को कोई शिकायत भी नहीं होगी। यह कर सकती है सरकार। अर्ली वार्निंग वेदर सिस्टम, इसमें क्या, अब इसमें पहले से ही आपको पता चल जाएगा, पहले से ही यहां पे लोगों को बता दिया जाए। थोड़े और ज्यादा जो है मेडिकल टीम रहती है, जितना लोग कर सकते करते हैं, मेडिकल टीम रहती है, बट और ज्यादा मेडिकल यहां पे शिविर लगाए जाए ताकि जरा सी भी प्रॉब्लम होने हो तो वहां पे जो है वो काम हो सके। ठीक है, और क्या कर सकती है सरकार? अवेयरनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, पब्लिक अवेयरनेस, लोगों को बताएं लगातार। फिर अगर फिर वहां पे मैंने देखा है कि जो लोकल्स हैं, कई बार ऐसा होता है कि एकदम से प्राइस बढ़ जाते हैं। ये मैंने देखा है कि अगर जैसे आप लैंडस्लाइड आई या कुछ है तो एकदम से प्राइस हाइक हो जाएंगे। इसको रोके सरकार, बहुत जरूरी है, ये बहुत जरूरी है। जैसे मैं कश्मीर गया था, मेरा देखो कश्मीर बहुत सुंदर है, बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन वहां पे जो लूट खसोट है हद से ज्यादा है। मतलब दो दो किलोमीटर पे पंद्रह पंद्रह सौ, पांच पांच हजार रुपए मांग रहे हैं, तो भयानक बार्गेनिंग चलती है। पहलगाम में बहुत बढ़िया रेगुलेटेड है, वेल रेगुलेटेड है, लेकिन बाकी जगह पे मतलब कोई कुछ भी मांग रहा है, तो इस पे भी सरकार को सोचना पड़ेगा। कई बार ऐसा होता है। तो जब ये सब चीज करेंगे तो इससे टूरिज्म भी बढ़ेगा और लोगों का एक्सपीरियंस भी अच्छा होगा। क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि अगर लोगों का एक्सपीरियंस अच्छा होता है तो बार-बार वहां पे जाते हैं, वरना वो जाना छोड़ देंगे। तो इससे सरकार को ही घाटा है। और फिर पब्लिक सेफ्टी के लिए तो काम करना ही चाहिए। आपको और क्या लगता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ओके, तो हमारा डार्क साइकोलॉजी का शानदार कोर्स है, आप इसको जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। Thank you so much.